इस एपिसोड में हम आपको बताएंगे टेलिविजिन से जुड़ी कुछ रोचक बातें तो चलिए देखते हैं क्या हैं वो रोचक बातें टेलिविजिन को विज्ञान का एक अधुरुद अविश्कार माना चाता है इसका विश्कार जेल बेर्ड ने 1925 में किया था टेलिविजिन को हिंदी में दूर दर्शन कहा जाता है क्योंकि ये दूर की वस्तु की चलती हुई एमेज हमारे सामने प्रस्तुत करता है वस्तब में टेलिविजिन की स्क्रीन पर सिर्फ एमेज ही होती है जो इतनी तेजी से बदलती रहती है कि हमारी आखों को ऐसा प्रतीत होता है कि ये चल रही है दोस्तों पहला टेलिविजिन स्टेशन 1928 में अमेरिका में लगाया गया था और दुनिया की सबसे बड़ी प्रसारण कंपनी बीबीसी ने 1930 में प्रसारण आरंब किया था कई ने किया था 1936 तक टेलिविजिन में 12 इंच का स्क्रीन होता था और टीवी के साथ बड़े बड़े उपकरण भी होते थे इंडिया में टेलिविजिन का सबसे पहला प्रसारण दिल्ली में 15 सितंबर 1969 को किया गया था अमेरिका में 1953 में पहली बार कलर टीवी का प्रसारण किया गया था जबकि भारत में इसकी शुरुवात 1982 में हुई थी 1970 तक ब्लक और वाइट टेलिविजिन ही चलता था लेकिन 1972 तक आते आते कलर टेलिविजिन ने बाजार में जग़ बना ली थी सबसे पहला टीवी रिमोट कंट्रोल जैनित कंपनी ने 1950 में बनाया था इसे टेलिविजिन के साथ वाइर से जड़ा गया था शुरुवाती टीवी में कैथार्ट रे ट्यूब्स यानि CERT का इस्तमाल होता था जिसकी वजह से ये बड़े बकसे के आकार का और काफी भारी भी होता था मगर आजकल LCD, LED और प्लाजमा के स्क्रीन होते हैं जो काफी पतले होते हैं टेलिविजिन प्रसारण के फ्रिक्वेंसी VEHF 174 से 206 MHz और UHF 470 से 806 MHz होती है आज के समय में अकेले अमेरिका में ही लगवक 300 मिलियन टीवी हैं अपोल 11 मिशन पहला टेलिविजिन प्रोग्राम था जिसे 1969 में फ्रसारित किया गया था और जिसे 600 मिलियन लोगों ने देखा था टेलिविजिन का पहला विग्यापन 20 सेगंड का था जो बुलोगा कार्पोरेशन की एक घड़ी का था और दुनिया की सबसे पहली कार का विग्यापन शेवरले का था अमेरिका के घरों में आमतोर पर हर दिन 8 घंटे तक टेलिविजिन चलता है हम टेलिविजिन देखते समय सोते समय की तुलना में ज्यादर कैलरी बर्ण करते हैं दुनिया का सबसे बड़ा प्लाजमा टीवी पेनस्वानिक का प्लाजमा टीवी है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई